Welcome back again guys, मैं तरुण राजपूत आपका welcome करता हूं आपके अपने चैनल में। आप लोगों ने खिलाड़ी कुमार के लिए जितनी भी नेगेटिविटी फैलानी थी फैलाओ, खूब फैलाओ, बट इधर दोस्तों खिलाड़ी कुमार ने एक मूवी की और रिलीज डेट लॉक कर दी है। वो है दोस्तों सिक्स सितंबर को आने वाली मूवी खेल खेल में है। सो दोस्तों Khel Khel Mein Movie आपको पता है कि हॉरर कॉमेडी मूवी होने वाली, कॉमेडी मूवी। सो उससे पहले सरफरा आएगी, उसके बाद आएगी खेल खेल में। अब नहीं उनको कोई डर कि यार मेरी मूवी को लोग पसंद करें या ना करें, नहीं, बिंदास आने का और मूवी को हिट कराने का। अब दोस्तों उनके लिए एक लक होगा, क्या होगा ये दोस्तों जनता पे डिपेंड है। तो खेल खेल में छः तारीख को जो यानी कि आप एक आर्टिकल द्वारा आया है सामने कि नौ तारीख का उनको सितंबर नौ का बर्थडे है और ये मूवी छः सितंबर को रिलीज़ करने का फैसला लिया है। तो खेल खेल में दोस्तों आज आपको कुछ ना कुछ अनाउंसमेंट या क्लिम्स कुछ ना कुछ ज़रूर बताया जा रहा है कि आज उसके मुताबिक हमें देखने को मिलेगा। So I am very excited यार, मैं ये हैरान हो रहा हूँ कि जो लोग अक्षय कुमार को नीचे गिराने पर लगे थे, उनकी नेगेटिविटी इतनी कर रहे थे, यार वो बंदा बैक टू बैक अब मूवी ला रहा है, उसके पास काम की कमी नहीं है। काम करने की हिम्मत होनी चाहिए, जुनून होना चाहिए, इंसान पीछे नहीं हटता, वो काम अपना लगातार करता रहता है। <clears throat> और दोस्तों साथ ही उनके बेटे आरव कुमार की बात करूं तो, और साथ में अपने थंबनेल में पिक्चर देख ली होगी, उरी के साथ आरव कुमार और <clears throat> Ajay Devgan की बेटी न्यासा। सो उनने एक फ़ोटो शेयर की है जो कि पब्लिक में बहुत सी वायरल हो चुकी है ये न्यूज़। और आप देख सकते हो यार आरव कुमार पूरा एक हॉलीवुड स्टार की बेटे की तरह लग रहा है, जैसे कि हॉलीवुड मूवी का कोई होता है एक्टर है ना, सेम उसी तरह की लुक है यार। आरव काफ़ी हैंडसम है, अगर ये बंदा बॉलीवुड में पैर जमाए तो यार चल सकता है, पर उसको इस मामले में कोई शौक नहीं है। बट फिर भी दोस्तों मैं तो ये कहूँगा कि अक्षय कुमार की तरह इसके बेटे को भी आना चाहिए, मूवीज़ करनी चाहिए। <coughs> और दोस्तों अब तो यही है कि आज जो मूवीज़ इनकी पेंडिंग पड़ी है जल्द से जल्द रिलीज़ कर दी जाए। और आपको पता है कि अक्षय कुमार इस साल, चलिए एक बड़े में छोटे मियाँ में तो आपने देखा आ गए कि और किस किस मूवी में आने वाले हैं, तो बड़े में छोटे में अप्रैल में हो गई, बारह जुलाई को आ रही है सरफरा। तो उसके बाद दोस्तों अब अगस्त में तो शायद <coughs> सिंघम अगेन में भी अक्षय कुमार आ सकते हैं, अगर अभी डेट का कुछ फाइनल आगे पीछे नहीं हुआ है, जब अगर होगी तो उसमें आप भी आपको अक्षय कुमार देखने मिलेंगे।
फिर दोस्तों दो, उसके बाद आपको पता है कि ये खेल खेल में छः सितंबर को आ रही है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों इनकी मूवी आ रही है दो अक्टूबर को स्काई फोर्स। और साथ में दोस्तों आपको बताता चलूँ कि वेलकम थ्री तो आनी ही आनी है क्रिसमस पर, और उससे पहले एक दिवाली पर यह भी बताया जा रहा है कि एक इनकी मराठी मूवी है वीर धड़ल्ले साथ, सो वो भी आ सकती है। तो इस बार अगर आप सोच रहे हो ना अक्षय कुमार एक दो फिल्मों में आएंगे, नहीं दोस्तों, कम से कम चार पांच मूवीज़ में आपको देखने को मिलेंगे। पहली बड़े में छोटे में जिसमें आपने देख लिया है, दूसरी आपको पता ही है ये सरफिरा, तीसरी खेल खेल में, चौथी स्काई फोर्स, पांचवी सिंघम अगेन, छेवीं और वीर धड़ल्ले साथ, सातवीं वेलकम अगेन। यार सात, मैं तो पांच सोच रहा था, सात फिल्मों में आपको देखने मिलेंगे। और उसके बाद तो आपको पता है कि दो हज़ार पच्चीस में हेरा फेरी थ्री भी आ रही है, हाउसफुल फाइव भी आ रही है, और आपको पता ही है कि राउडी राठौर टू पर भी इनकी बातचीत चल रही है, आ सकती है। <clears throat> तो दोस्तों आप इस न्यूज़ से कितना खुश हो? सो आज देखते हैं कि क्या देखने को मिलता है। और उसके बाद आपको पता कि अक्षय कुमार की कन्नप्पा जो मूवी कर रहे हैं साइन की है, कन्नप्पा भी इधर साइन कर ली है। गोरखे पर भी दोस्तों चर्चा चल रही है कि गोरखे मूवी को भी शायद उसको गोरखा और क्रैक मूवी भी इसे अक्षय कुमार कर सकते हैं। सो बाकी दोस्तों आप अपना टेक बताना, आपके हिसाब से कौन सी जाएगी हिट और कौन सी जाएगी पिट, तो प्लीज़ कमेंट में बताना। So bye bye, till then bye bye.